नमस्कार दोस्तों, जयमान चामुंडा Tula Rashi वालों, अप्रैल माह में आपकी जान ले लेंगे आपका यह तीन दुश्मन, सावधान। दोस्तों, जो आने वाला समय है वह आपके जीवन में तरक्की के कई सारे रास्ते खोलेगा। लेकिन दोस्तों, कुछ लोग आपके जीवन में ऐसे हैं जो आपसे बहुत ज्यादा जलते हैं, जिन्हें आपकी खुशियां बिल्कुल भी रास नहीं आती, और जो लोग कैसे ना कैसे कुछ भी कर कर केवल और केवल आपको बर्बाद करना चाहते हैं। आपकी राशि में ऐसे कई सारे दुश्मन छुपे हुए हैं जो आपकी खुशियों से बहुत ज्यादा जलते हैं। ऐसे हम दोस्तों, ये जो आने वाला समय है ये आपको एक बहुत बड़ा मौका देगा आगे बढ़ने का। लेकिन दोस्तों, आप देखेंगे कि जो आपके अपने लोग हैं, जिन पर आप आंख बंद कर कर बहुत ज्यादा विश्वास करते हैं, जिन लोगों पर आप बहुत ज्यादा भरोसा करते हैं, वही लोग आपको रोकने के लिए अपना पूरा जोर भी लगा देंगे। तो आपको यह देखकर भी काफी निराशा होगी कि जिन लोगों को आप अपना मानते हैं, जिन लोगों को आप अपना समझते हैं, जिन लोगों के लिए आप अपनी जान लुटाते हैं, वही लोग आपकी खुशियों से जलते हैं। तो दोस्तों, एक बात आप समझ जाइए कि जिंदगी का नियम यही है, कोई भी किसी को अपने से ज्यादा आगे निकलता देखा कभी खुश नहीं होता, और आपके दुश्मन भी जब आप आगे निकलोगे तो आपसे बहुत ज्यादा जलते लगेंगे और आपके कामों को बिगाड़ने के लिए किसी भी हद तक जा सकते हैं। ऐसे में दोस्तों, तीन बड़ी महत्वपूर्ण सावधानी का आपको ध्यान रखना होगा। पहले सावधानी ध्यान से सुनिएगा। दोस्तों, आप अपनी जो योजनाएं हैं उन्हें गुप्त रखने का प्रयास करें। आपकी राशि की जो जातक होते हैं वह स्वभाव से बहुत सीधे, बहुत सरल होते हैं। वह लोग कभी भी कुछ बात छुपाते नहीं हैं, खासकर अपने रिश्तेदारों से और अपने करीब के लोगों से। वह अपने जीवन के सारे महत्वपूर्ण राज, अपनी जिंदगी की सारी महत्वपूर्ण बातें उन्हें बता देते हैं। ये सोचकर बताते हैं कि यह तो मेरा भाई है, यह मेरा अच्छा दोस्त है, ये मेरा अच्छा रिश्तेदार है, सारी की सारी बातें उन्हें बता देते हैं। और फिर जब सच्चाई आपके सामने आती है तो आप फिर रोने लग जाते हो कि मेरे अपने नहीं, मुझे धोखा दे दिया। तो पहले से ही सतर्क हो जाइए। अपनी योजनाओं को आप जितना गुप्त रखेंगे, आप जीवन में उतनी ही ज्यादा तरक्की करेंगे। उसी के साथ साथ दोस्तों, पैसों से जुड़े निर्णय आपको अपने दम पर खुद की सहमति से लेने होंगे। देखिए, हम कई बार कुछ निर्णय लेने में परेशान होते हैं तो हम किसी और से पूछ लेते हैं। जैसे कोई हमारे साथ पढ़ने वाला है, कोई हमारे साथ कार्य करने वाला है, तो हम उनसे पूछ लेते हैं कि मुझे यह परेशानी आ रही है, अब मैं क्या करूं। देख, सामने वाला व्यक्ति कभी भी आपको सही रास्ता नहीं दिखाएगा। यदि वह आपका कोई बहुत ही करीब ही शुभचिंतक हो तो बात अलग है, वरना दोस्तों, लोग हमेशा आपको गलत ही रास्ता दिखाने की कोशिश करेंगे, क्योंकि वह बिल्कुल भी नहीं चाहते कि आप उनसे बिल्कुल भी आगे निकले।
इसीलिए आपको यह बात समझनी होगी कि आपकी जिंदगी का फैसला आपको खुद लेना होगा। यदि आप अपने निर्णय के लिए दूसरों पर निर्भर हो जाओगे दोस्तों, तो लोग हमेशा आपको नीचे गिरने रहेंगे, कभी भी लोग आपको तरक्की की राह पर आगे नहीं बढ़ने देंगे। साथ ही दोस्तों, आपको बता दें, आने वाले समय में आपका भाग्य आपका बहुत अच्छा साथ देने वाला है। जी हां दोस्तों, पूरे पचास सालों के बाद आपकी कुंडली में बहुत बड़ा राजयोग बन रहा है। अब आप भी कहोगे कि वह परमात्मा, आपने तो हमारा भाग्य बदल दिया। जी हां दोस्तों, किस्मत अब आपका बहुत अच्छा साथ देने वाली है। ऐसे में दोस्तों, भूल कर भी आपको अब देरी नहीं करना है। आपके अंदर आपकी राशि वाले जातकों की एक बहुत बड़ी कमी यही है कि आप लोग विचार करने में समय बहुत ज्यादा बर्बाद कर देती हो। आप सोचते हो कि मैं ऐसा करूंगा, मैं वैसा करूंगा, समय आने पर मैं यह कर लूंगा, वह कर लूंगा। आप ये जो समय बर्बाद कर रहे हो, ये आपके जीवन की सबसे बड़ी गलती हो सकती है। आप इस बात का दोस्तों विशेष रूप से ध्यान रखिए कि आपको अपनी जिंदगी में यदि आगे बढ़ाना है तो समय का पालन सही से करना होगा। आप अपने दिन का एक सही से शेड्यूल बनाकर अपने कामों को करने का प्रयास करोगे तो आपके काम बहुत अच्छे से समय-समय पर पूर्ण भी होने लगे। लेकिन जैसा कि हमने आपको बताया कि आपका जो दुश्मन है वह कहीं और नहीं बल्कि आपके आसपास ही है। ऐसे में दोस्तों, आपको अपने चारों ओर इस बात का ध्यान रखना होगा। यदि कोई व्यक्ति बहुत ज्यादा आपके कामों में दखलंदाजी कर रहा है, कोई व्यक्ति बहुत ज्यादा आपकी नीचे जिंदगी में दखल दे रहा है, आपके हाँ में हाँ मिल रहा है, यदि आप कुछ गलत करने जा रहे हो तब भी आपको नहीं रोक रहा, तो समझ जाना कि वह व्यक्ति आपका सबसे बड़ा दुश्मन है और वह व्यक्ति आपको कभी भी जीवन में कामयाब नहीं होने देगा। आज नहीं तो कल वह आपको बहुत बड़ा धोखा ही देगा। तो बहुत ज्यादा आवश्यक है दोस्तों कि आप समय रहते ऐसे लोगों से दूरियां बना लें, क्योंकि यह लोग दोस्तों खुद तो एक न एक दिन फंसेंगे ही फंसेंगे, लेकिन आपको भी बहुत बुरा फंसा देंगे, जिससे कि आपका आने वाला समय, आपका आने वाला भविष्य दोनों ही बर्बाद हो सकते हैं। तो आपको ऐसे लोगों से दूरियां बनाकर चलना जीवन में बहुत ज्यादा जरूरी है। वही दोस्तों, आपको बता दें, कुछ लोग आपको गलत सलाह देने की कोशिश करेंगे, आपसे कहेंगे, अरे तू यहां निवेश कर दे, यहां से बहुत बड़ा लाभ मिलेगा, अरे तू ये कर, ये बहुत अच्छा है। लेकिन आपको किसी की भी बातों में आसानी से नहीं आना है। लोग केवल और केवल आपको भटकने का प्रयास कर रहे हैं। इसीलिए आने वाले समय में आपको जितना हो सके अध्यात्म की ओर आगे बढ़ाना है, ताकि आपका मन ताकतवर हो सके और आप अपने दिमाग से अच्छे अच्छे महत्वपूर्ण बड़े से बड़े निर्णय भी ले सके। क्योंकि दोस्तों, खराब मन से जब भी आप कोई फैसला लेने जाओगे तो आप अक्सर नुकसान ही सहना करोगी। इसीलिए आपका मन प्रसन्न होना और आपका दिमाग तेज होना बहुत ज्यादा जरूरी है, जो केवल अध्यात्म से ही आपको प्राप्त हो सकता है।
तो थोड़ा समय आपको खुद के लिए निकालना सीखना होगा। तो मित्रों, हमारे गुरुजी कहते हैं कि जैसे फल और फूल किसी की प्रेरणा के बिना ही अपने समय पर वृक्षों में लग जाते हैं, ठीक उसी प्रकार किए हुए अच्छे और बुरे कर्म भी अपने आप जीवन में स्वतः फल देने आते रहते हैं। तो अपने जीवन में हमेशा आप मित्रों अच्छे कर्म ही करते रहिएगा, क्योंकि कर्मों का लेखा ऐसा होता है कि जब देखते हैं तो मित्रों जिंदगी बदल कर रख देते हैं। इसलिए आप सभी इस बात का ध्यान अवश्य रखना। तो आइए अब बात करते हैं 24 घंटों के महत्वपूर्ण समय अंतराल की। तो मित्रों, इस समय के अंतराल में आपको ध्यान रखना है कि भविष्य से संबंधित बातें होती हुई नजर आ रही है, क्योंकि आपको आने वाले भविष्य में कुछ अच्छे लाभ मिलने की संभावना बन रही है। स्वास्थ्य से संबंधित कुछ समस्याएं आपको असहज महसूस करा सकती हैं। तो बेहतर तो यही होगा कि मित्रों अपने स्वास्थ्य के प्रति आप लापरवाही बिल्कुल भी न बरतें और सोच समझकर निवेश करें ताकि आप पूरी तरह से स्वस्थ रह सकें। आपका परिवार आपके लिए बहुत महत्वपूर्ण रहेगा। मित्रों, आपके परिवार के लिए हर वो चीजें पूरी तरह से कायम रहेगी जिन्हें आप चाहते हैं, और प्रदूषण कम करने के लिए एक पौधा आपको जरूर लगाना ही, यह आप आज से ही प्रण ले लें। मेट्रो कार्यस्थल पर लोगों के साथ व्यवहार करते समय आपको सावधानी बरतनी है, क्योंकि कुछ ऐसी बातें हो सकती हैं जो बातें रिश्तों को कमजोर करने का काम कर सकती है। आप सभी को बता देते हैं कि जीवन की लघुता पर विचार करें, इसलिए आप अपने लिए कुछ समय निकाल सकते हैं। जीवन की लघुता यानी कि जीवन को कैसे सफल बनाना है और आगे ले जाना है, इस बात पर आपको विचार करना होगा। और मित्रों बता देते हैं कि आप अपने लिए कुछ समय निकाल सकते हैं, लेकिन किसी अनपेक्षित कार्य के कारण आप ऐसा नहीं कर पाएंगे। आपका जीवन साथी पड्ढोस में किसी नई बात को लेकर विवाद पैदा कर सकता है। साथ ही यह जो समय है, यह समय मौज मस्ती और हंसी मजाक में भरा रहेगा। मित्रों, आपको जीवन को भरपूर जीना चाहिए, क्योंकि इन बड़े कारोबारियों को पैसा बहुत ही सोच समझकर लगाने की जरूरत है। मित्रों, पैसे को लेकर चिंता और तनाव आपको खाए जा रहे हैं अंदर ही अंदर, लेकिन ध्यान रखिएगा कि पैसा जीवन के लिए बहुत जरूरी है। मित्रों, यदि आप अपने जीवन साथी की अपेक्षा करते हैं तो रिश्ता अपने आप दूर हो सकता है। अपना समय एक साथ बिताएं और अच्छे पुराने दिनों को वापस लाने के लिए खुशनुमा यादों को ताज़ा करें। मित्रों, इस वक्त आपकी जिंदगी बहुत बुरे तनाव से गुजर रही है। अब जिंदगी में यदि आपको खुशियां लानी हैं तो पुराने दिनों को याद करें। मित्रों, यदि आप अप्रत्याशित रूप से अपने जीवन साथी के प्रति आकर्षित है तो यह बहुत अच्छा है, लेकिन आपको अपने व्यापारिक लेन देन के प्रति भी सतर्क रहना चाहिए, क्योंकि यदि आप वही काम करते हैं जो आपके लिए मायने नहीं रखते हैं तो आप केवल अपना समय बर्बाद कर रहे होंगे। आपको अपने जीवन साथी से एक बार फिर से प्यार हो जाएगा और आपके पास खुद के लिए काफी मात्रा में पर्याप्त समय रहेगा। इसलिए मौके का फायदा उठाएं और सेहतमंद रहने के लिए सैर सपाटे पर जाएं। यदि आप अनजान लोगों की सलाह सुनते हैं तो आपको उस निवेश का लाभ मिल सकता है। मित्रों, सावधान रहें, घर में अचानक कोई बदलाव ना करें, क्योंकि जो बदलाव आप कर रहे हैं हो सकता है कि वह आपके बड़ों को नाराज कर दे। प्रेम जीवन में जल्दबाजी बिल्कुल न करें, अपने रिश्ते को धीरे धीरे और गुप्त तरीके से आगे बढ़ाएं। मित्रों, क्योंकि जल्दबाजी में बात बिगड़ सकती है, रिश्ते बिगड़ सकते हैं, यह बात ध्यान रखना। मित्रों, आप सभी को बता देते हैं कि आज के समय किए गए निवेश काफी फायदेमंद साबित हो सकते हैं, लेकिन इस बात का ध्यान रखिएगा कि निवेश अगर आप कर रहे हैं तो लालच में आकर बिल्कुल ना करें। जी हां मित्रों, आपको अपने पार्टनर के विरोध का सामना करना पड़ सकता है। एक सुपरस्टार की तरह बर्ताव करें और सिर्फ उन्हीं चीजों की तारीफ करें जो तारीफ के काबिल हो। जीवन साथी का आलस्य आपके प्रयासों को बिगाड़ सकता है। मित्रों, आपको बहुत ही बढ़िया एक अद्भुत एहसास होगा अपने परिवार के प्रति। तो मित्रों, बता देते हैं कि बहुत बढ़िया तरीके से आपके काम पूर्ण होंगे। तो आइए एक छोटा सा उपाय जो जिंदगी को संवारेगा, ध्यान से सुनिएगा, ध्यान से समझिएगा। मित्रों, हमारे गुरुजी कहते हैं कि व्यक्ति के कर्म ही उसके भाग्य का निर्माण कर रहे हैं। अर्थात जो आप अभी कर रहे हैं, आज जो करने जा रहे हैं, उसका फल आपको भविष्य में मिलने वाला है। क्योंकि मित्रों, हमें जीवन में एक बात का ध्यान रखिएगा कि जो आप बोओगे वही काटोगे। अपने कर्मों का खेल आपको समझना चाहिए। मित्रों, अच्छे कर्म करने चाहिए, क्योंकि जो व्यक्ति अच्छे कर्म करता है भगवान की शरण में उसे ही स्थान प्राप्त होता है। तो गुरुजी का यह ज्ञान आज ही से अपने जीवन में जरूर अमल कीजिएगा। गुरुजी का यह ज्ञान आपको अच्छा लगा हो तो कमेंट बॉक्स में राधे राधे अवश्य लिखिएगा। तो मित्रों, यह जिस समय है, इस समय में आपको थोड़ा सा सावधान रहने की जरूरत है। आपको बता दें कि अचानक ही कुछ ऐसी घटनाएं घटेगी जिन्हें देखकर आप यह अंदाजा नहीं लगा पाएंगे कि आपको क्या करना है और क्या नहीं करना है, और अचानक ही किसी अनजान व्यक्ति से भी आपकी मुलाकात होगी और आपके लिए यह मुलाकात जो है बहुत अधिक फायदेमंद भी रहेगी। अगर कोई प्रॉपर्टी बेचने संबंधित योजनाएं भी तो उस पर ध्यान केंद्रित रखें और आपके लिए उचित डील भी हो सकती है। वहीं आपको बता दें मित्रों कि विद्यार्थी अपने पढ़ाई के प्रति पूर्ण एकाग्रचित रहेंगे और किसी सदस्य के स्वास्थ्य को लेकर जरा सी भी लापरवाही आप नहीं बरतनी है। वहीं आपको ग्रह संकेत दे रहे हैं कि व्यवसाय में आपकी उचित कार्य प्रणाली द्वारा बेहतरीन व्यवस्था बनी रहेगी। मार्केटिंग तथा मीडिया से संबंधित सभी काम सुचारू रूप से संपन्न होते जाएंगे और आर्थिक स्थिति भी आपकी बेहतर रहेगी। आगे कुछ सावधानियां हैं, ध्यान दें। आज वह दिन है जब आप अगर चाहें तो यह खुद महसूस कर सकते हैं।
नई योजनाएं आकर्षक होंगी और अच्छी आमदनी का जरिया साबित होगी। सामाजिक और धार्मिक समारोह के लिए बेहतरीन दिन है। मित्रों, आपका दिन आपके वैवाहिक जीवन का एक विशिष्ट दौर से गुजरेगा और आप और आपके मित्र, जीवन साथी दोनों अधिक करीब महसूस करेंगे। लोगों के साथ बात करने और समारोह में शिरकत करने का डर आपके घबराहट की वजह बन सकता है। लोगों से खुलकर बात करें। घबराना किस बात का? मित्रों, आप बहुत सक्षम इंसान हैं, आप बहुत सफल इंसान हैं। लोगों से जब भी मिलें, आत्मपूर्ण परिपूर्ण होकर मिलें। साथ ही इस परेशानी से बचने के लिए आत्मविश्वास में इजाफा करें। मित्रों, अपने जीवन साथी के साथ धन से जुड़े किसी मामले को लेकर आपका झगड़ा हो सकता है। अब झगड़ा आखिर बढ़े नहीं, इस बात का ध्यान रखिएगा। हालांकि अपने शांत स्वभाव से आप सब कुछ ठीक कर देंगे और परिवार की स्थिति वैसी नहीं रहेगी जैसी आप सोचते हैं। घर में किसी बात को लेकर कलह होने की संभावना है, तो ऐसी स्थिति में खुद पर काबू रखें। आपके ईमानदार और जिंदा दिल प्यार में जादू करने की ताकत है। व्यवसायियों के लिए बहुत अच्छा समय है। जिन लोगों के घर वाले शिकायत करते हैं कि वह घर वालों को पर्याप्त समय नहीं देते हैं, तो आप घर वालों को समय देने के बारे में सोच सकते हैं। लेकिन ऐन वक्त पर किसी काम के आने की वजह से ऐसा नहीं हो पाएगा, जिसकी वजह से परिस्थितियां और बिगड़ जाएंगी और परिवार के लोग आपसे और नाराज हो जाएंगे। आप अपने जीवन साथी के साथ कुछ बेहतरीन पल गुजार सकेंगे और आपको गुजारने की आवश्यकता भी है। आइए मित्रों, कुछ चमत्कारी उपाय हम आपको बताते हैं। अगर आप किसी काम से बाहर जा रहे हैं और उसमें सफलता पाना चाहते हैं, तो उसके लिए रात को तांबे के पात्र में शक्कर और पानी घोल कर रख दें। इसके बाद अगले दिन सुबह घर से निकलने से पहले वह पानी पी लें। ऐसा करने से व्यक्ति को कार्य में सफलता मिलने की संभावनाएं बढ़ जाती हैं। और मित्र, यह तो था एक उपाय। दूसरा उपाय यह है कि यदि परेशानियों से हमेशा के लिए मुक्ति पाना चाहते हैं, तो मित्रों, मंगलवार को हनुमान जी के मंदिर में जाकर एक नारियल पर सिंदूर से स्वास्तिक बनाएं और हनुमान जी को भेंट कर दें। फिर हनुमान चालीसा का पाठ करें। इस उपाय से जल्दी ही शुभ फल प्राप्त होते हैं। चलो एक छोटा सा उपाय हम आपको बताते हैं। एक बात ही मित्रों, जो लोग रुद्राक्ष पहनते हैं, माना जाता है कि रुद्राक्ष भगवान शिव को अति प्रिय है। इसी कारण जो व्यक्ति रुद्राक्ष धारण करता है, उसे भगवान शिव की विशेष कृपा प्राप्त होती है और धार्मिक मान्यताओं के अनुसार रुद्राक्ष की उत्पत्ति भगवान शिव के आंसुओं से हुई है। इसी कारण रुद्राक्ष को चमत्कारी और अलौकिक माना जाता है। आगे कुछ सावधानियां हम आपको बताएंगे, ध्यान से सुनें। तो मित्रों, हमारे गुरुजी आपको मुस्कुराहट पर ध्यान देने वाले हैं। मित्रों, मुस्कुराहट वह हीरा है जिसे आप बिना खरीदे पहन सकते हो, और जब तक यह हीरा आपके पास है, आपको सुंदर दिखने के लिए किसी और चीज की जरूरत ही नहीं है। इसीलिए मित्रों, जीवन में हमेशा एक बात ध्यान रखना, हमेशा मुस्कुराते रहिएगा और शांत रहिएगा, क्योंकि सफल एवं सरल जीवन का यही दो उपाय है कि आप हमेशा मुस्कुराइए और शांत रहिए। आज का दिन प्रेम संबंधों के लिहाज से मेष राशि के जातकों के लिए मिला जुला रह सकता है। साथी को कहीं दूर किसी रोमांटिक जगह की सैर करा सकते हैं। इससे आपस में जो भी थोड़ा तनाव है वह दूर होगी। वहीं जिन जातकों के प्रेम संबंध कुछ बिगड़े हालात में है, उनमें सुधार आ सकता है। तो मित्रों, हमारे गुरुजी कहते हैं कि व्यक्ति के कर्म ही उसके भाग्य का निर्माण कर रहे हैं, अर्थात जो आप अब भी कर रहे हैं, आज जो करने जा रहे हैं, उसका फल आपको भविष्य में मिलने वाला है। क्योंकि मित्रों, हमें जीवन में एक बात का ध्यान रखिएगा कि जो आप बोओगे वही काटोगे। अपने कर्मों का खेल आपको समझना चाहिए। मित्रों, अच्छे कर्म करने चाहिए, क्योंकि जो व्यक्ति अच्छे कर्म करता है, भगवान की शरण में उसे ही स्थान प्राप्त होता है। तो गुरुजी का यह ज्ञान आज ही से अपने जीवन में जरूर अमल कीजिएगा। गुरुजी का यह ज्ञान आपको अच्छा लगा हो तो कमेंट बॉक्स में राधे राधे अवश्य लिखिएगा। तो मित्रों, ये जो समय है, इस समय में आपको थोड़ा सा सावधान रहने की जरूरत है। आपको बता दें कि अचानक ही कुछ ऐसी घटनाएं घटेंगी जिन्हें देखकर आप यह अंदाजा नहीं लगा पाएंगी कि आपको क्या करना है और क्या नहीं करना है, और अचानक ही किसी अनजान व्यक्ति से भी आपकी मुलाकात होगी और आपके लिए यह मुलाकात जो है बहुत अधिक फायदेमंद भी रहेगी। अगर कोई प्रॉपर्टी बेचने संबंधित योजनाएं भी तो उस पर ध्यान केंद्रित रखें और आपके लिए उचित डील भी हो सकती है। वहीं आपको बता दें मित्रों कि विद्यार्थी अपने पढ़ाई के प्रति पूर्ण एकाग्रचित रहेंगे और किसी सदस्य के स्वास्थ्य को लेकर जरा सी भी लापरवाही नहीं बरतनी है। वहीं आपको ग्रह संकेत दे रहे हैं कि व्यवसाय में आपकी उचित कार्य प्रणाली द्वारा बेहतरीन व्यवस्था बनी रहेगी। मार्केटिंग तथा मीडिया से संबंधित सभी काम सुचारू रूप से संपन्न होते जाएंगे और आर्थिक स्थिति भी आपकी बेहतर रहेगी। जी हां मित्रों, नौकरी पेशा व्यक्तियों का भी ऑफिस का वातावरण शांतिपूर्ण रहेगा और पति पत्नी के संबंधों में खट्टी मीठी नोक-झोंक संभव है, परंतु इससे आपसी संबंधों में और अधिक नजदीकियां आएगी। और आपको बता दें मित्रों कि यह जो समय रहेगा, यह समय नौकरी पेशा लोगों व्यक्तियों के लिए बहुत ही बढ़िया रहेगा। और मित्रों, इस समय ग्रह स्थितियां आपके उचित भाग्य का निर्माण कर रही हैं, इसलिए इनका भरपूर सदुपयोग करें तथा पूरे मनोयोग से अपनी दिनचर्या को व्यवस्थित करें।
कोई पारिवारिक, धार्मिक आयोजन संबंधित योजनाएं भी बनेगी और मन में कुछ नकारात्मक विचार भी उत्पन्न हो सकते हैं, लेकिन इन विचारों को अपने आप पर ज्यादा हावी न होने दें, क्योंकि इसका असर आपकी नींद पर भी पड़ेगा और नींद ठीक से नहीं आएगी तो फिर स्वास्थ्य संबंधित समस्याओं का भी आपको सामना करना पड़ेगा। सकारात्मक प्रवृत्ति के लोगों के साथ अपना समय व्यतीत करें तथा कुछ समय एकांत में बैठकर आत्मचिंतन में भी अवश्य करें। इंपोर्ट एक्सपोर्ट संबंधित बिजनेस गति पकड़ेंगे और दूर दराज के क्षेत्रों से महत्वपूर्ण संपर्क भी स्थापित होंगे। वहीं व्यावसायिक गतिविधियों के प्रति आपका पूरा ध्यान केंद्रित रहेगा और अच्छे ऑर्डर मिलने की भी आपको संभावना है। मित्रों, गुरुजी के एक छोटे से चमत्कारी एवं सिद्ध महत्वपूर्ण उपाय से, जो कि आपको बड़े ही ध्यान से करना है और बड़े ही ध्यान से सुनना है। मित्रों, आपको बताते हैं कि सनातन धर्म में बहुत चमत्कारी उपाय हैं। यदि आपके ऊपर कर्जा बहुत ज्यादा बराच गया है, अगर कोई व्यक्ति काफी समय से कर्ज में डूबा हुआ है और वह बहुत कोशिशों के बावजूद कर्ज नहीं उतार पा रहा है, तो बुधवार के दिन सवा पाव साबुत मूंग को उबालकर उसमें घी तथा चीनी मिलाकर एक गाय को खिला दें। इस उपाय को आपको लगातार सात बुधवार तक करना है। मित्रों, सात बुधवार खत्म होते होते आपके जीवन से सारा कर्ज समाप्त हो जाएगा। तो आइए अब बात करते हैं कि 24 घंटे आने वाले कैसे रहेंगे। मित्रों, आपको बता देते हैं कि आप काम को अलग रखकर थोड़ा आराम करें। कुछ ऐसा करें जिसमें आपकी दिलचस्पी हो, जिसमें आपको मशीन की तरह काम ना करना पड़े। मित्रों, क्योंकि आप एक इंसान हैं, आपकी अपनी भी कुछ भावनाएं हैं, कुछ ख्वाहिशें हैं, कुछ सपने हैं, तो आप अपने निजी जीवन का भी ख्याल रखें और मित्रों, कुछ काम हटकर करें। धन की आवाजाही पूरे समय होती रहेगी। पैसा आएगा, पैसा जाएगा, क्योंकि इस वक्त मित्रों, ग्रहों की परिस्थितियां ही कुछ ऐसी बन रही हैं। दिन ढलने के बाद आप बचत करने में भी सक्षम हो पाएंगे और नाती पोतों से काफी खुशी आपको मिल सकती है, यानी कि नाती पोतों के द्वारा आपको शुभ समाचार सुनने को मिलेंगे। दोस्ती में प्रगाढ़ता के चलते रोमांस का फूल खिल सकता है और प्रतिस्पर्धा में बरहत के लिए व्यवसायियों को नई योजनाएं और नई रणनीतियों पर काम करने की हद से ज्यादा जरूरत है। मित्रों, आप सभी को बता देते हैं कि बेकार के वाद विवादों से जितना ज्यादा हो सके खुद को दूर रखने की कोशिश करें और सिर्फ सकारात्मक रहें। जी हां मित्रों, आप लोगों का ध्यान आसानी से अपनी ओर आकर्षित कर सकते हैं। साथ ही आपको बता देते हैं मित्रों कि बेवजह की उलझनों से दूर होकर आप किसी मंदिर, गुरुद्वारे या किसी भी धार्मिक स्थल पर अपना खाली समय बिता सकते हैं और जीवन साथी से पूर्ण रूपेण सहयोग में न मिलने के कारण आप निराश भी हो सकते हैं। लेकिन ज्यादा निराश होने की आपको जरूरत नहीं है, क्योंकि आपकी ऊंची बौद्धिक क्षमता आपको कमियों से लद्दी लिखने में सहायता करेगी। आपकी जो समस्याएं हैं वह समस्याएं आपको एक अलग ही लेवल पर ले जाएंगी, अर्थात स्तर पर ले जाएंगी। सिर्फ सकारात्मक विचारों के जरिए इन समस्याओं से निजात पाई जा सकती है। आप दूसरों पर कुछ ज्यादा खर्चा कर सकते हैं। थोड़ा सा सावधान रहिएगा क्योंकि ज्यादा खर्चा करना आपके लिए मुश्किलें बढ़ा सकता है। और मित्रों, सकारात्मक विचार ही जीवन में लेकर आए। नकारात्मक विचारों की आपको बिल्कुल भी जीवन में आगमन नहीं करना है। बिना कुछ खास किए आप आसानी से लोगों का ध्यान अपनी ओर आकर्षित करने में कामयाब रहेंगे। मित्र, आप ज्यादा कुछ खास नहीं कर पाएंगे, लेकिन फिर भी जीवन में आपको एक अलग ही प्रकार की उन्नति प्राप्त होगी। मित्रों, प्रेम निस्सीम होता है। सभी सीमाओं के परे आपने यह बात।